एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 72 के सॉल्यूशन को लेकर के, जिसमें है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश और ये advanced learner's exercise है। यूँ तो एडवांस लर्नर्स का मतलब होता है कि आ, मतलब जो आपने पढ़ा है उससे उसके लेवल से थोड़ा आगे, बट होता कुछ नहीं है, ये पिछले जो आपने बनाए हुए हैं उन्हीं से बेस्ड है, बस इसके वर्ड्स कुछ चेंज हो जाते हैं। हालांकि आपको आंसर भी इसके बुक में दिए रहते हैं, बट मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूँगा एक एक रूल। ऊपर अभी आपको एक्सरसाइज 71 के का लिंक नज़र आ रहा होगा आई बटन में, वहाँ से जा कर के आप क्लिक करके पूरे वैसे 1 से लेकर के 71 तक के एक्सरसाइजेस बन चुके हैं, उन सब के भी Playlist भी ऊपर में आपको मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं और उन सभी को आप अपना रिवीजन कर सकते हैं। बाकी ट्रांसलेशन के लिए मैं एक जनरल रूल बताता हूँ। हमेशा से जो मैंने खुद वैसे ही पढ़ा है, मैंने एक दिन भी अपने लाइफ में इंग्लिश का कोचिंग नहीं किया, फिर भी मैं आज गवर्नमेंट स्कूल में पिछले 9 सालों से टीचर हूँ। उससे पहले 2 CBSE स्कूलों, GD mother international school Muzaffarpur और Holy Mission senior secondary school Muzaffarpur में टीचर रहा हूँ। तो ये मैंने ऐसे ही सीखा कैसे कि बस आप ट्रांसलेशन को खुद से रूल पर हो, है ना, फिर जो है उसके एग्जाम्पल्स को देखो और फिर बनाओ। तो अभी तो हमारे समय में कोई उसको रीचेक करने वाला भी नहीं था, लेकिन आपके लिए तो मैं यहाँ हूँ। और यही नहीं, आपके कमेंट्स के भी मैं जो है रिप्लाई टाइम टू टाइम देता रहता हूँ, थोड़ी देर से ही सही, तो इसलिए आप निश्चिंत रहें और इसी वे में आप पढ़ें। तो तुम्हें पटना क्यों जाना है, है ना, ना है और पढ़ता है के लिए आपने पढ़ा है क्या कि हैव टू हैज़ टू लगता है, तो क्या हो जाएगा, why have you to go to Patna. अच्छा, इसका मैंने जो है वो पहले आ, सब नॉर्मल वाला जो हैव टू हैज़ टू का है वो पढ़ा दिया, पिछले एक्सरसाइजेस को आप लोग देख ले। मुझे पटना किताब खरीदने जाना है, I have to go to Patna to buy a book. अच्छा, इन सब में आप देखेंगे यही पैटर्न यही है, सब्जेक्ट हो गया, फिर हैव या हैज हो गया, फिर टू हो गया और फिर we one यानी वर्ब का पहला रूप, उसके बाद ही और कुछ लगेगा, जैसे to Patna, to buy a book, जो भी इतना मिनिमम रहेगा। यही डब्ल्यू एच क्वेश्चन है तो उसमें भी उस क्या होगा, उस सब्जेक्ट के पहले हैव हैज को ले आएंगे और उसके भी पहले यदि कोई डब्ल्यू एच वर्ड है तो उसको ले आएंगे। तीसरा है, क्या आपको झूठ बोलना पड़ता है, have you to tell a lie, question mark देना न भूलें। आगे बढ़ेंगे, अगला है आपका, हाँ यह सच है कि मुझे कभी-कभी झूठ बोलना पड़ता है। यस, यस के बाद कॉमा जरूर देंगे, हिंदी में भी हाँ के बाद होता है। Yes it is true that I have to tell a lie sometimes, या समटाइम्स आप पहले भी लगा सकते हैं। मेरे पास दूसरा कोई उपाय नहीं है, I have not any other alternative, या आप इसकी जगह लिखा, लिख सकते हैं not any की जगह I have no other alternative. अगला है, मेरे पास यह समस्या है, I have this problem.
क्या आपको ऑफिस पैदल जाना पड़ता है? Have you to go to office on foot. On foot means होता है पैदल। उसके बाद है हाँ मैं गरीब हूँ, यस I am poor. इसके बाद बढ़ेंगे, मेरे पास साइकिल नहीं है, है ना, तो क्या हो जाएगा? I have not a bicycle. अब कहेंगे सर एक तो नहीं दिया हुआ है, फिर कहाँ से आया? देखिए जो गिनने वाला है, जो कॉमन नाउन है, है ना, जो जातिवाचक संज्ञा है, यदि वह एक वचन है तो उसके पहले ए एन लगेगा ही लगेगा, ठीक है, चाहे हिंदी में एक लिखा रहे या ना लिखा रहे। इसको दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं आप, I have no bicycle भी लिख सकते हैं, तब जब नो लगेगा तो ए नहीं लगेगा। या फिर इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं I have not any bicycle, या फिर हैव और नॉट को शॉर्ट करके इस प्रकार से भी लिख सकते हैं I haven't any bicycle, या फिर I have को जो है, है ना, शॉर्ट करके भी लिख सकते हैं I have not any bicycle. तो ऐसे और भी सेंटेंसेज के इस तरह के रूप हो सकते हैं। एक में मैंने जो है उसको जो आपके बुक में था उसको रहने दिया है। मेरे पास रिक्शे के लिए पैसे नहीं हैं, अतः मुझे पैदल जाना पड़ता है। I have no money for a rickshaw, है ना, इसको पढ़ेंगे rickshaw, so I have to go on foot. मैं इसके लिए उदास था परंतु अब नहीं हूँ। I was sad for it या this but I am not now, लेकिन अब नहीं हूँ, but I am not now, subject इसमें दे देंगे। मेरे पास एक साइकिल अवश्य होगी, I will, अब अवश्य इसलिए है ना, I will have a bicycle, या ऐसे शॉर्ट लिख दीजिए, आई और अपस्ट्रॉफी एल का मतलब होता है I will, I पढ़ेंगे यानी I will या I shall दोनों हो सकता है। I shall definitely have a bicycle भी आप लिख सकते हैं, बट नॉर्मली जो है शैल की जगह विल कर देने से अपने आप अवश्य का बोध हो जाता है। फिर है क्या आपको समय बर्बाद करना पड़ता है, have you to kill your time. अब किल माने मारना, लेकिन यहाँ समय बर्बाद करना कि टाइम किल मत करो, ऐसे बोलचाल में भी आपने सुना होगा, तो इसको याद रखेंगे। हाँ मेरे पास कुछ दिक्कतें हैं, yes I have some difficulties. फिर है क्या तुम्हें अपने दोस्तों के लिए प्यार है, have you love for your friends, क्या वाले में क्वेश्चन मार्क जरूर लगेगा। हाँ मुझे है, यस I have, परंतु उन्हें नहीं है, बट they don't have, है ना, don't have क्या लव, है ना। अगला है आ, क्या आप शिक्षित नहीं हैं, आरंट यू एजुकेटेड, या are you और तब यहाँ नॉट लगा देंगे, नॉट एजुकेटेड. फिर है हाँ मैं शिक्षित नहीं हूँ, तो yes I am not educated. मेरे पास ज्ञान नहीं है, I have no knowledge, knowledge नहीं गिन सकते इसलिए नो ही लगेगा, यहाँ नॉट नहीं लगेगा, इसलिए मुझे काम करना पड़ता है, so I have to work. फिर है अब मुझे पढ़ना है, है ना, now I have to study, या रीड भी लगा सकते हैं, वैसे पढ़ना के लिए यही, ये पढ़ाई वाला जो है वो स्टडी बेटर होता है। मुझे अज्ञानता में जीवन नहीं बिताना, I haven't या I have not to spend life in ignorance, अज्ञानता का इग्नोरेंस याद कर लेंगे। मुझे अंधेरे से बाहर निकलना है, I have to come out of darkness, बाहर निकलना कम आउट ऑफ डार्कनेस अंधेरा। फिर है मैं अशिक्षित नहीं रहूँगी, आई शैंट बी अनएजुकेटेड, या इसकी जगह आप कह सकते हैं I shall not be uneducated.
अगला है, वह समय दूर नहीं है जब अशिक्षित महिलाओं को समझ होगी। द टाइम इजंट या is not far off, far off मतलब दूर होना, वेन अनएजुकेटेड वीमेन, जब अशिक्षित, ये, ये याद रखेंगे, इसका उच्चारण जरा गौर कर लीजिए, W O M A N. हमारे बिहार के, यूपी के बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको पढ़ते हैं ओमैन, है ना, तो ये ओमैन मतलब होता है बुरी आत्मा, ये वोमेन नहीं है भाई साहब, ये बिल्कुल गलत है। ये है क्या, तो ये है वुमन, वो म न, वुमन। और जो बहुवचन होता है जो यहाँ पर है आपके, इसका उच्चारण होता है वीमेन, सॉरी विलेन हो गया, वीमेन, है ना, इसका जो है वो वीमेन होता है उच्चारण। पटना वीमेंस कॉलेज, तो ये वीमेन होता है। तो the time is not far off when uneducated women will have understanding. अगला है, सिर्फ तभी भारत महान बनेगा, only then India will be great, और इसका नाम विश्व में प्रसिद्ध होगा, and its name will be famous in the world. फिर है, आपको क्यों कुछ नहीं करना पड़ता है, वाई हैवंट यू या why have you not to do anything. Short में why have you to do nothing भी हम लोग कर सकते हैं। <coughs> सॉरी, यहाँ पर जो है डू नथिंग भी होता है, नॉट एनीथिंग या फिर नथिंग। आगे बढ़ेंगे। अगला है, मुझे भगवान का दिया सब कुछ है इसलिए मुझे कुछ नहीं करना पड़ता। I have everything given by God so I haven't या I have not to do anything या I have to do nothing भी हो सकता है। ये गायें कैसे उन लोगों की हो जाएंगी, how will these cows be theirs, है ना। क्या तुम्हारा अपना कथन तुमसे तुम्हारे विरुद्ध है, है ना, विल होगा, सॉरी होगा तो will your own statement be against you. बनेंगे आगे। अगला है आपका, अगर आप लोग मेहनती हैं, है ना, इफ़ यू आर लेबरियस, तो आप गरीब किसान नहीं रहेंगे, यू वोंट या you will not be poor farmers. यह तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा, इट या दिस भी लिख सकते हैं इस जगह, will be good for you या इट विल को शॉर्ट में ऐसे अपॉस्ट्रॉफी देके इट विल भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है, अगर तुम भाग्यशाली नहीं हो, if you are not lucky, aren't lucky या if you are not, are not भी लिख सकते हैं लकी, तो तुम कैसे सफल रहोगे, है ना। अब यहाँ देखिए, how will you be successful. अब यहाँ आपको लग रहा होगा कि देन तो नहीं हो जाएगा तो के लिए, नहीं बिल्कुल नहीं होगा। यदि इफ वाला कंडीशन वाला इफ जब यहाँ रहेगा ना, यहाँ देन बिल्कुल है। हाँ सीधा है, मैं सोच रहा हूँ वहाँ जाने का, आ, तब मैं ये काम करूँगा, तब होगा I am thinking to go there then I will do this, है ना, तो ऐसा होगा। लेकिन यदि मैं जाऊँगा तो ये करूँगा, यदि वाला इफ वाला रहे कंडीशन, इसको कंडीशनल सेंटेंस कहते हैं, तब हम लोग देन वगैरह नहीं लगाएंगे। चूँकि मैं परिश्रमी हूँ, सिंस I am लेबरियस, मैं अवश्य मैं सफल रहूँगा, सॉरी, तो आई शैल बी सक्सेसफुल। इस प्रकार से ये एक्सरसाइज यहाँ पर समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, अब किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई थोड़ी देर से ही सही लेकिन ज़रूर देता हूँ। और आजकल आप लोगों के अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं, एक आध लोगों के कमेंट्स ख़राब रहते हैं, वो सोचते होंगे कि मैं बहुत होशियार हो गया। बैड कमेंट्स करने वालों को यूट्यूब बैन कर देता है, ध्यान रखिए। और मैं तो खैर उस कमेंट को, मुझे अधिकार होता है यूट्यूबर को कि उसको रिमूव कर देगा, तो प्लीज़ बैड कमेंट नहीं। हाँ कमी है तो आप बिल्कुल लिखिए कि आपने ये जो पढ़ा है ये गलत है या ऐसे नहीं ऐसे पढ़ाना, लेकिन वो जो रॉन्ग वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं वो नहीं होना चाहिए। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन बेल को में ऑल को प्रेस कर दे, जिससे किसी प्रकार के ग्रामर एंड ट्रांसलेशन के वीडियो जब भी बने, जो कि हर एक दिन बाद बनते हैं, तो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.